अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आप ही की रिक्वेस्ट पे तीन टिप्स लेकर आए और ये तीनों til के मुतालिक हैं। जिन लोगों के चेहरे पे til है और वो til की वजह से परेशान है, तो मैं आज तीन टिप्स बताऊंगी। इसके मुसलसल इस्तेमाल से आपके til इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। til जहाँ हमारे चेहरे की खूबसूरती में इजाफ़ा करते हैं, वहाँ हमारे चेहरे को बदनुमा भी करते हैं। til हार्मोन्स की ख़राबी की वजह से निकलते हैं और इसकी वजह से चेहरा बदनुमा और ख़राब लगता है। तो सबसे पहले तो आप अच्छी ग़िज़ा लें और मुतवाज़न ग़िज़ा इस्तेमाल करें। मौसमी फल खाएं और मुतवाज़न ग़िज़ा इस्तेमाल करें। चेहरे की खूबसूरती उसके साफ़ सुथरे और निखरेपन में ही होती है। अक्सर वजह से चेहरे पे दाग धब्बे और til निकल आते हैं, जिसकी वजह से हमारा चेहरा बहुत अजीब सा और बदनुमा लगता है। तो मैं चेहरे के दाग धब्बे के लिए मैंने बहुत सारी टिप्स बताई हैं आप लोगों को, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके वो देख लीजिएगा। और आज मैं til के मुतालिक बताऊंगी, तो इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से til आपके ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ मैंने लिया है अंडा, अंडे की सफ़ेदी हमें चाहिए, बादाम का पाउडर और लेमन जूस। इन तीनों अज्जा को मिक्स करें और मिक्स करने के बाद एक पेस्ट बना लें। तो यहाँ मैं लूँगी सबसे पहले अंडे की सफ़ेदी, मैं थोड़ा करके बताऊँगी, आप लोग अपने हिसाब से कीजिएगा। अंडे की सफ़ेदी एक, इसमें मैं डालूँगी लेमन जूस चार से पाँच कतरे, थोड़ा सा हम बादाम का पाउडर डालेंगे हाफ टी स्पून। इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। ये मैंने मिक्स कर लिया है। हम एक क्यू टिप लेंगे और इसमें डिप करेंगे और इसको वहीं लगाएंगे जहाँ हमारे til हैं। ऐसे लगाएं, इसको लगाएं ऐसे और इसका चेहरे पे थोड़ी देर मसाज करें, दो से तीन मिनट। इसको लगाएं और दो से तीन मिनट इसका मसाज करें। मसाज करने के बाद छोड़ दें। घंटे के बाद मसाज करने के बाद इसको छोड़ दें और फिर उसके बाद मुंह धो लें। इसे दिन में दो दफ़ा यूज़ करें, आप खुद देखिएगा कि एक महीने के अंदर अंदर आपके til ख़त्म हो जाएंगे। ये हो गई नंबर वन टिप।
नंबर टू मैंने यहाँ लिया धनिया। हरा धनिया जो होता है उसको पीस लें और पीसने के बाद उसको चेहरे पे लगाएं। जहाँ आपके तिल हैं वहाँ पे लगाएं और उसको छोड़ दें एक से दो घंटे के लिए, मुंह धो लें। इसे भी दिन में दो दफ़ा यूज़ कर सकते हैं। कैस्टर ऑयल और बेकिंग सोडा। कैस्टर ऑयल में हम मिलाएंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा। यहाँ मैं लूँगी थोड़ा सा कैस्टर ऑयल, हाफ टी स्पून ये लिया मैंने, और मैं इसमें एक चुटकी एक चुटकी बेकिंग सोडा डालूंगी। ये मैंने डाला है, मैं इसे मिक्स करूंगी और इसे हम अपने जो हमारे तिल हैं वहाँ पे लगाएंगे और इसको छोड़ देंगे। रात में लगाएं और लगाने के बाद छोड़ दें और सुबह ठंडे पानी से मुंह धो लें। एक महीने के इस्तेमाल में आपको ख़ुद फ़र्क पता चल जाएगा, आपके तिल चेहरे से हल्के हल्के गायब हो जाएंगे और आपका चेहरा साफ़ हो जाएगा। तीनों टिप्स जो मैंने बताई हैं रोज़ाना यूज़ करें और रोज़ाना यूज़ करने से आपके चेहरे के तिल गायब हो जाएंगे और आपका चेहरा साफ़ हो जाएगा। शहद शहद यूज़ करने से भी तिल ख़त्म हो जाते हैं और उसका इस्तेमाल मुस्तकिल रखें, शहद का भी, उससे भी तिल गायब हो जाते हैं। तो ये तीनों टिप्स मैंने बताई हैं आज आपको। ये कीजिएगा, मुझे बताइएगा कैसा लगा। अच्छा लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। मेरा फेसबुक पेज है उसे लाइक कीजिएगा, रानी beauty tips, वहाँ पे भी बहुत सारी वीडियो अपलोड है, वो भी देखिएगा। ज़रा सी भी मेरी वीडियो अच्छी लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी कि तिल के मुतालिक कोई वीडियो बनाए, तो आज मैंने बनाई है। उम्मीद है कि आप मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करेंगे और मुझे सब्सक्राइब करवाएंगे। अगर आपका इस वीडियो के मुतालिक कोई सवाल है या मेरी किसी भी वीडियो के मुतालिक कोई क्वेश्चन है तो मुझे यूट्यूब पे ही कमेंट्स करें और मैं यूट्यूब पे ही आपको आंसर दूंगी। मैं फेसबुक यूज़ नहीं करती हूँ तो वहाँ कमेंट्स नहीं किया करें, तो यूट्यूब पे कमेंट्स करें। मेरी कोशिश होती है कि मैं सबको आंसर दूँ। तो ये बनाएगा, मुझे बताएगा कैसा लगा। अच्छा लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें और अपने अपने घर वालों का, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, उनकी दुआएं लें। और इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।